नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में है मध्य प्रदेश के प्रमुख मेले जो कि VYAPAM और MP PSC के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो दोस्तों चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। दोस्तों उससे पहले आपसे एक निवेदन है कि जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वह मेरे चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें, ताकि मैं ऐसे ही उपयोगी वीडियो अपलोड करता रहता हूं जिसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके और आप मेरे हर वीडियो को देख सके, ताकि आपको प्रतियोगिता परीक्षा में पास करने में ज़्यादा सहूलियत हो। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों इस वीडियो का पहला मेला है रामलीला का मेला। दोस्तों रामलीला का मेला यह ग्वालियर ज़िले की बड़ेर तहसील में इस मेले का आयोजन किया जाता है। दोस्तों यह मेला लगभग सौ वर्ष सौ से अधिक साल पुराना है, जो कि जनवरी और फरवरी महीने में लगता है। दोस्तों इसके बाद अगला है हीरा भूमिया का मेला। दोस्तों हीरा भूमिया का मेला की बात करें दोस्तों, यह ग्वालियर, गुना और आसपास के क्षेत्रों में हीरामन बाबा का नाम प्रसिद्ध है। माना जाता है कि हीरामन बाबा के आशीर्वाद से महिलाओं का बांझपन दूर हो जाता है। पिछले कुछ शत शतकों से हर वर्ष इस पूरे क्षेत्र में अगस्त और सितंबर के महीने में हीरा भूमिया का मेला आयोजित किया जाता है। दोस्तों अगस्त और सितंबर के महीने में हर साल मेला का आयोजन किया जाता है। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला है दोस्तों पीर बुधान का मेला। दोस्तों इसका जानते हैं दोस्तों यह मेला ढाई सौ वर्ष से अधिक साल पुराना मेला है। दोस्तों यह मेला शिवपुरी ज़िले में लगता है और दोस्तों यह यह मुस्लिम संत पीर बुधन जी की कब्र के पास आयोजित किया जाता है। दोस्तों यह मुस्लिम संत पीर बुधन की कब्र के आसपास आयोजन किया जाता है। दोस्तों यह अगस्त और सितंबर के महीनों महीनों में आयोजित किया जाता है और इस मेले का आयोजन बहुत ही धूमधाम से किया जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला है नागा जी का मेला। दोस्तों इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों यह मेला अकबर के समय से अकबर के समय के संत नागा जी की स्मृति में नवंबर और दिसंबर में के दौरान आयोजित किया जाता है। दोस्तों इस मेले का आयोजन नवंबर और दिसंबर में आयोजन किया जाता है। यह मेला मुरैना मुरैना ज़िले के पोरसा गांव में लगता है। दोस्तों यह मेला करीब एक महीने के लिए लगता है। और दोस्तों पहले यह बंदरों को बेचा जाता था, पहले यहाँ पर बंदरों को बेचा जाता था, लेकिन अब अन्य घरेलू पशुओं को भी यहाँ बेचा जाता है।
दोस्तों इसके बाद चलते हैं आगे बढ़ते हैं। आगे है तेताजी का मेला। दोस्तों तेताजी के मेला की बात करते हैं। तेताजी एक सच्चा आदमी था। दोस्तों कहा जाता है कि शरीर से सांप के जहर को दूर करने की शक्ति उसे प्राप्त थी। तेजा एक तेता जी नाम का एक व्यक्ति था, उसके लिए जहर, सांप का जहर दूर करने की शक्ति प्राप्त थी। पिछले सत्तर वर्षों से गुना जिले के भामावाड़ गांव में तेता जी के जन्मदिन पर इस मेले का आयोजन किया जाता है। तो चलते हैं आगे बढ़ते हैं। जागेश्वरी देवी का मेला, इसके बारे में जानते हैं। प्राचीन काल से अशोकनगर जिले में यह चंदेरी में इस मेले का आयोजन किया जाता है। इसके बाद अगला है अमरकंटक का शिवरात्रि मेला। दोस्तों यह मेला पिछले 80 सालों से शहडोल जिले के अमरकंटक में नर्मदा नदी के उद्गम स्थल पर शिवरात्रि के दिन यह मेला आयोजित किया जाता है। अगला है दोस्तों महामृत्युंजय का मेला। दोस्तों यह रीवा में किया जाता है और यह रीवा जिले के महामृत्युंजय मंदिर के मंदिर मंदिर में बसंत पंचमी और शिवरात्रि के दिन यह मेला लगता है। इसके बाद अगला है बरवान का मेला। दोस्तों यह नरसिंहपुर जिले के नागरवारा में मकर संक्रांति पे लगता है। इसे इस तेरह दिवसीय मेले की शुरुआत हुई होती है। मकर संक्रांति से इस तेरह दिवसीय तेरह दिन का यह मेला लगता है। इसकी मकर संक्रांति से शुरुआत होती है। और दोस्तों चलते हैं आगे चंडी देवी का मेला। दोस्तों यह सीधी जिले के घोघरा गांव में लगता है और दोस्तों यहाँ पर चंडी देवी का मंदिर है, जिन्हें देवी पार्वती का अवतार माना जाता है। दोस्तों यह मेला मार्च अप्रैल में लगता है। इसके बाद चलते हैं आगे बढ़ते हैं और अगला है दोस्तों शहाबुद्दीन औलिया बाबा का उर्स। दोस्तों यहाँ मंदसौर जिले के नीमच में फरवरी माह में आयोजन किया जाता है। दोस्तों जो चार दिनों तक चलता है। यहाँ बाबा शहाबुद्दीन की मज़ार है। इसके बाद अगला है दोस्तों कालू जी महाराज का मेला। दोस्तों यह खरगोन जिले के पिपलिया खुर्द में एक महीने तक यह मेला लगता है। दोस्तों कहा जाता है कि लगभग 200 वर्ष पहले कालू जी महाराज यहाँ अपनी शक्ति से इंसानों और जानवरों की बीमारी ठीक किया करते थे। इसके बाद अगला प्रश्न, सिंगा जी का मेला। दोस्तों सिंगा जी का मेला, सिंगा जी एक गढ़ एक गढ़ आदमी थे और उन्हें देवता माना जाता था। सॉरी दोस्तों यह गढ़ नहीं गुड़ आ है।
एक गुण आदमी थे और उन्हें देवता माना जाता था। पश्चिम निवार में पिपलिया गांव में अगस्त और सितंबर में एक सप्ताह के लिए यह मेला आयोजन होता है। इसके बाद अगला है धामोनी उर्स। दोस्तों यह सागर जिले के धामोनी नामक स्थान पर मस्तान शाह बली की मज़ार पर अप्रैल मई महीने में यह उर्स लगता है। इसके बाद अगला है दोस्तों सिंहस्थ मेला उज्जैन। दोस्तों सिंहस्थ का मेला उज्जैन मध्य प्रदेश में लगता है। दोस्तों मध्य प्रदेश के तो सभी मेले हैं, लेकिन यह सबसे प्रमुख मेला सिंहस्थ का मेला है क्योंकि यह बारह साल में एक बार लगता है। अगला है दोस्तों करीला का मेला। दोस्तों यह करीला अशोकनगर जिले में लगता है। इसके बाद है कान्हा बाबा का मेला। दोस्तों यह हरदा जिले में लगता है। इसके बाद अगला प्रश्न है बड़े बाबा का मेला। दोस्तों यह दमोह जिले में लगता है। इसके बाद अगला प्रश्न जल बिहार मेला। दोस्तों यह छतरपुर जिले में आयोजित किया जाता है। इसके बाद अगला है राम जी का मेला। दोस्तों राम जी का मेला होशंगाबाद जिले में लगता है। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों को बताएं ताकि आ, वो, वो भी इस वीडियो का लाभ ले सके। दोस्तों चलते मिलते हैं एक ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बाय।